Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पे। आप इस वीडियो में जो हम Taste करने जा रहे हैं Paper Boat के Deliciously Low Sugar अनार यानी कि Pomegranate juice को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पैकिंग की, जो यहाँ पर एकदम डिफरेंट देखने मिल जाती है। जिस तरह से पोमोग्रेनेट का कलर होता है उसी तरह के कलर में जो है पूरी आपको यहाँ पे पैकिंग जो है देखने मिल जाती है। नेट कंटेंट की बात करूँ तो ये जूस जो है आपको 200 ml की जो क्वांटिटी में यहाँ पे देखने मिल जाएगा। प्राइसिंग की बात करूँ तो प्राइसिंग यहाँ पे आपको जो है फोर्टी रुपीज़ जो है देखने मिल जाएगी। साथ ही में बात करूँ इंग्रेडिएंट्स की तो यहाँ पे जो आपको इसके सारे जो है इंग्रेडिएंट्स देखने मिल जाएंगे। तो इसमें जो मुझे एक बात देखने मिली वो की है पोमोग्रेनेट जूस जो है सिर्फ 2.4% इसमें आपको जो है देखने मिल जाता है। बाकी ये जो है पोमोग्रेनेट जूस कॉन्सेंट्रेट है 9.7%। साथ ही में न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है जो कि पर 100 ml के हिसाब से है। तो ये आपका 200 ml का पैक है, तो आप उस हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको कितने और कौन से न्यूट्रिएंट्स इसमें जो है मिलने वाले हैं। साथ ही में बात करें यहाँ पे बेस्ट बिफोर की, तो यहाँ पे आपको जैसे कि लिखा हुआ है 6 months from date of manufacturing, जो कि आपको प्राइसिंग के बाजू में जो है देखने मिल जाएंगी। साथ ही में यहाँ पे कुछ उन्होंने एक्स्ट्रा चीज़ें दी है, यहाँ पे एक स्टोरी दी है इन्होंने, आप इसे पॉज करके जो है पढ़ सकते हो। This food is by its nature gluten free है, जैसे कि होता है। साथ ही में यहाँ पे इन्होंने एक वार्निंग भी दी है, पॉलीवोल्स में have laxative effect, जो कि सारे इनके जो Paper Boat के जूस होते हैं उसके ऊपर होती है। तो इस वार्निंग का मतलब जो है ये होता है, आप इसे जो है पॉज करके जो है पढ़ सकते हो। फिर जैसे कि इन्होंने लिखा है यहाँ पे no added preservatives, no added colours, just laughter and sunshine, जैसे कि इनके बाकी पैक पे भी जो आपको देखने मिल जाता है। साथ ही में आप यहाँ, यहाँ पे अगर बॉटम पे आप इसे देखेंगे, गलती से अगर किसी ने ट्राई किया यहाँ से ओपन करने का, तो यहाँ पे इन्होंने एकदम फनी लाइन लिखी है, nice try but this isn't a two way pack. तो ये मुझे थोड़ा एकदम डिफरेंट चीज़ यहाँ पे जो देखने मिली, इसलिए मैंने आपको दिखा दी। तो साथ ही में जो इसे ओपन करते करने से पहले जो आपको शेक करना है और फिर जो ओपन करना है, साथ ही में यहाँ पे इन्होंने किस तरह से ओपन किया है उसके बारे में भी यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे होल्ड करके जो इसे आपको ओपन करना है। तो अब इसे हम शेक कर लेते हैं और अभी जो इसे ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे पकड़ लेंगे इस तरह से और इसे अभी जो इस ग्लास में निकाल लेंगे। तो इसमें जो है मुझे पल्प जो है बिल्कुल नहीं देखने मिल रहा है, जैसे कि इनका जो ऑरेंज फ्लेवर था और जो मौसमी फ्लेवर होता है उसमें जो आपको पल्प जो है देखने मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे पल्प वगैरह कुछ ऐसे देखने नहीं मिल रहा है। या फिर कुछ भी पोमोग्रेनेट का जो होता है जूस में बेसिकली जो हम घर में निकालते हैं उस तरह से जूस जो यहाँ पे देखने नहीं मिल रहा है। तो इस तरह से जो है डार्क रेड रेड कलर में आपको जो जूस देखने मिल जाता है। तो अभी इसे जो मैं आ, सिप लेके देखता हूँ कि किस तरह से इसकी Taste है।
तो जो एज यूजुअल जो पोमोग्रेनेट की Taste होती है वो यहाँ पे आपको देखने मिलती है, बस की जो है थोड़ी खट्टी Taste जो है मुझे यहाँ पे इसकी देखने मिली। इतनी खट्टी Taste मैंने एक्सपेक्ट नहीं की थी, थोड़ी मीठी Taste भी होनी चाहिए थी, लेकिन शुगर नहीं ऐड होनी चाहिए थी उस हिसाब से। पोमोग्रेनेट की जो एक मीठी Taste होती है उस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ आपको। तो पोमोग्रेनेट की जो Taste होती है अनार की वो इसमें डेफिनेटली है, लेकिन जो फिर मैं बताना चाहूँगा कि इसमें जो आपको सिर्फ 2.4% जो है पोमोग्रेनेट जूस जो आपको देखने मिल जाता है, बाकी 9.7% जो है पोमोग्रेनेट कॉन्सेंट्रेट इसमें देखने मिल जाता है। और इसमें इन्होंने लिखा भी है contents added flavouring natural natural identical flavouring substances. तो कौन से जो इन्होंने आर्टिफिशियल सब्सटेंस ऐड की है वो इन्होंने यहाँ पे बताया नहीं, तो वो मुझे लगता है कि पोमोग्रेनेट की Taste के जो है नेचुरल आइडेंटिकल सब्सटेंस इन्होंने ऐड किए होंगे, इसलिए जो जूस की Taste जो एकदम natural pomegranate juice की Taste होती है उससे थोड़ी डिफरेंट आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है। तो ये था हमारा वीडियो इस पोमोग्रेनेट के, इस Paper Boat के डिलिशियसली, Deliciously Low Sugar Anar यानी कि Pomegranate juice का। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा उसे प्रेस कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।